सब्सक्राइब कीजिए Net Sikho Sikhao और दबाएं नोटिफिकेशन बेल ताकि आप देख पाएँ वीडियो सबसे पहले।
आज के इस वीडियो में मैं आपको एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा जिसका नाम है smart announcer. तो दोस्तों चलिए जानते हैं कि smart announcer application से क्या होता है और इसे कैसे यूज किया जाता है। आज के इस वीडियो में हम यही जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो नमस्ते, मेरा नाम विनोद, मैं आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Net Sikho Sikhao में। सबसे पहले दोस्तों आपको smart announcer application को डाउनलोड करना होगा। दोस्तों अगर आप इस smart announcer application को यूज करते हैं तो फिर आपके फ़ोन में आने वाले मैसेजेस को आपका फ़ोन पढ़कर बताएगा। अगर आपके फ़ोन में कोई कॉल भी आता है तो आपका फ़ोन आपको पढ़कर बताएगा कि किसका कॉल आ रहा है। तो दोस्तों इस smart announcer की मदद से आप अपने फ़ोन में आने वाले मैसेजेस को फ़ोन से ही पढ़वा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि ये सब कैसे होगा। सबसे पहले दोस्तों आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद में सर्च बार में आपको टाइप करना है smart announcer. तो जैसे ही आप smart announcer लिखकर सर्च करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से एप्लीकेशन दिखाई देगा। इसका लोगो आप देख लीजिए, इसी एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है। दोस्तों इस एप्लीकेशन को मैं पहले से फ़ोन में डाउनलोड कर रखा हूं, तो मैं आपको ओपन करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये काम करता है और आपको इस एप्लीकेशन को कैसे सेटअप करना है। ओपन पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा तो कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। यहाँ पर आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको तीर का आइकॉन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करना है। इस तरह से आपको तीर पर कई बार आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर सही का निशान जो आ गया है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको बोला जा रहा है call announcer, यानी कि call announcer को अनेबल करने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ से हम call announcer को अनेबल कर लेते हैं। नीचे अनेबल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर देते हैं। तो जैसे ही हम अनेबल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ परमिशन देना होगा। तो यहाँ पे आपको अलाउ कर देना है। इस तरह से इस तरह से अलाउ करने के बाद में परमिशन दे देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लैंग्वेज को सेलेक्ट करना है, आप कौन सी लैंग्वेज में इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं इंग्लिश को रहने देता हूँ। उसके बाद यहाँ ओके कर देता हूँ। यहाँ पे ये पूछ रहा है टेस्ट टू स्पीक ऑप्शन, यानी कि आपके फ़ोन में आने वाले मैसेजेस को Hindi में पढ़कर बताए आपका फ़ोन या फिर इंग्लिश में। तो आपको यहाँ से लैंग्वेज को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद में यहाँ से आपको Hindi को सेलेक्ट करना है। जो भी आपका भाषा है, जो भी भाषा में आप मैसेजेस को पढ़वाना चाहते हैं या फिर कॉल को अलाउंस करवाना चाहते हैं, उस भाषा को आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं Hindi कर लेता हूँ, क्योंकि मैं Hindi जानता हूँ तो मैं Hindi को सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ Hindi पर टिक लगा दिया। टिक लगाते ही दोस्तों यहाँ पर आपको एग्जाम्पल दिया गया है किस तरीके से आवाज़ आएगा। तो यहाँ हम प्ले करके वॉइस को टेस्ट कर लेते हैं।
ये ध्वनि टेस्ट है, क्या आप ठीक से सुन रहे हैं? ये ध्वनि टेस्ट है, क्या आप ठीक से सुन रहे हैं?
तो यहाँ पर डन कर देना है। डन करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉल सेटिंग जो है हमने अनेबल कर दिया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रीन टिक आ गया है। तो इस तरीके से यहाँ पे जितनी भी सेटिंग दी गई हैं आप उनका इस्तेमाल अगर आप करेंगे तो इस तरीके से यहाँ पे ग्रीन टिक आ जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको कहाँ जाना है, सबसे पहले आपको वॉइस सेटिंग में जाना है। वॉइस सेटिंग पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों सबसे पहले आपको लैंग्वेज आता है टेक्स्ट टू स्पीक। मैंने आपको पहले एप्लीकेशन ओपन करते ही बताया था, तो आप यहाँ से भी लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपका फ़ोन कौन से भाषा में आपको मैसेजेस को पढ़कर बताएगा। तो यहाँ पे मैंने Hindi को सेलेक्ट कर रखा है। उसके बाद दूसरे नंबर पर है टाइम अनाउंसर। अगर आप चाहते हैं आपका फ़ोन आपको टाइम भी अनाउंस करके बताए तो आपको इसको अनेबल करना होगा और यहाँ पे टाइम आपको सेट करना होगा कि कितनी कितनी देर में आपको टाइम रिपीट करके बताता रहे। तो फिलहाल के लिए मैं इसको बंद कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फ्लिप टू म्यूट, इसको आपको बंद कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको बैक चला जाना है। बैक जाने के लिए दोस्तों आपको ऊपर तीर का आइकॉन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों अगर आप चाहते हैं आपके व्हाट्सएप पर या फिर आपके क्रोम ब्राउज़र में या फिर आपके जो है यूट्यूब पर या फिर आपके मेल में कोई भी मैसेज आए तो आपका फ़ोन आपको पढ़कर बताए, तो उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ ऐप सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसमें जाना होगा और उस एप्लीकेशन को सेलेक्ट करना होगा जिस एप्लीकेशन को आप अनाउंस करवाना चाहते हैं। सबसे पहले यहाँ पे ऐप अनाउंसर को ऑन करना है यहाँ से, उसके बाद सेलेक्ट एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सेलेक्ट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन है सारे एप्लीकेशन यहाँ पर दिखाई देने लगेंगे। तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है कि कौन-कौन से एप्लीकेशन पर आने वाले मैसेजेस को पढ़वाना चाहते हैं। जैसे कि मैं चाहता हूँ मेरे जीमेल में कोई भी मेल आए तो उस मेल को हमारा फ़ोन पढ़कर मेरे को बता दे, तो उसके लिए यहाँ पे हमें इसको ऑन करना होगा। तो चलिए मैं इसको ऑन कर देता हूँ। तो इस तरीके से दोस्तों जिस एप्लीकेशन के मैसेजेस को आप रीड करवाना चाहते हैं मोबाइल से, उस उस एप्लीकेशन को आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं व्हाट्सएप को कर लिया हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं जिस जिस एप्लीकेशन को मैंने यहाँ पर ऑन कर दिया है उस एप्लीकेशन पर कोई भी मैसेजेस आएगा अगर तो हमारा फ़ोन हमको पढ़कर बताएगा। ऑन करने के बाद में यहाँ से आपको बैक चले जाना है। बैक जाने के लिए आपको तीर वाले आइकॉन पर क्लिक करना है और फिर से आपको तीर वाले आइकॉन पर क्लिक करना है। बैक होने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रीन टिक आ गया है। ऐप सेटिंग सेटिंग को हमने यूज कर लिया है। तो यहाँ पे तीन ग्रीन टिक आ गए हैं, यानी कि हमने तीन सेटिंग को यहाँ पे इस्तेमाल कर लिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है टाइमिंग, उसके बाद बैटरी। उसके बाद दोस्तों अगर आप बैटरी वाले सेटिंग को भी इस्तेमाल करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको बैटरी अनाउंसर को अनेबल कर देना है। तो जब भी कभी आप बैटरी को चार्ज पर लगाएंगे और जब भी कभी आप चार्जर को डिस्कनेक्ट करेंगे तब भी आपको बताया जाएगा कि आपके फ़ोन में कितना चार्ज है कितना नहीं है।
तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने फ़ोन में smart announcer application का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि इस तरीके का वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहूं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय।